Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में एग्जाम फोकस करके जो बूस्टर क्लासेस हम कर रहे थे उसका ये तीसरा वीडियो है करंट अफेयर का। कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर इसमें कवर किए जाएंगे जो कि UPPCS, RO aro vdo जितने भी एग्जाम आने वाले हैं सबके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। RO aro vdo UPPCS कोई भी ग्रुप ज्वाइन करने के लिए जो नंबर दिया है इस पर व्हाट्सएप करके डिटेल्स ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला जो है यहाँ पर एक मार्कोनी पुरस्कार दिया जाता है, तो 2023 वाला मार्कोनी पुरस्कार किसे मिला है? तो ये डॉक्टर बालकृष्णन को मिला है। एमआईटी के ये प्रोफेसर हैं। एमआईटी जो कि मैसाचुसेट्स कहा जाता है, यूएसए में जो यूनिवर्सिटी है, और उसी को मिला है ये। और किस क्षेत्र में दिया जाता है मार्कोनी पुरस्कार? तो ये कंप्यूटर के क्षेत्र में उत्कृष्ट काम करने के लिए दिया जाता है। ये भारतीय मूल के हैं इसलिए इंपॉर्टेंट है। मार्कोनी पुरस्कार डॉक्टर बालकृष्णन को मिला है। नेक्स्ट बात करेंगे एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग, ये कौन से नंबर की डेजर्ट फ्लैग एक्सरसाइज थी? तो आठवें नंबर की थी। कहाँ पे आयोजित की गई? तो अल दफरा एयरबेस यूएई में, संयुक्त अरब अमीरात में ये आयोजित किया गया इसको। और ये एक बहुपक्षीय हवाई अभ्यास है, मतलब कई सारे देश इसमें शामिल हैं। कौन कौन से शामिल हैं भारत के अलावा? तो कुवैत है, बहरीन है, Morocco, France, Spain, UK, Australia, USA, दक्षिण कोरिया गणराज्य लिखा है मतलब दक्षिण कोरिया, यूएई, ये सभी इसमें शामिल है। यूएई तो शामिल ही होगा, यहीं पे हो रहा है। इसके अलावा भारत शामिल है, कुवैत, बहरीन हो गया जो कि मध्य एशिया से हो गया, मोरक्को हो गया जो कि अफ्रीका से हो गया, उसके बाद यहाँ पे यूरोप महाद्वीप से फ्रांस है, स्पेन है, यूके है, फिर ऑस्ट्रेलिया है, यूएसए है, कोरिया गणराज्य है और यूएई है। आगे बात करते हैं, इसमें पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कौन सा शामिल नहीं है। तो आगे बढ़, यहाँ पे सभी याद कर लीजिएगा। एक बंजारा संत थे जिनका नाम है सेवालाल महाराज, इनकी दो सौ चौरासीवीं जयंती मनाई गई, एक उत्सव के रूप में मनाई गई। ऐसे पहले ये धर्मगुरु संत हैं बंजारा संत जिनकी ये जयंती उत्सव के रूप में मनाई गई है। तो बंजारा संत सेवालाल की यहाँ पे सेवालाल महाराज की जो है एक दो सौ चौरासीवीं जयंती मनाई गई। इनका जन्म हुआ था कर्नाटक में। इनका समाधि स्थल कहाँ पे है? तो महाराष्ट्र में। इनके बारे में पूछा जा चुका है कि जा सकता है कि मतलब सेवालाल महाराज किस राज्य से संबंधित है, तो कर्नाटक से संबंधित है। नेक्स्ट बात करेंगे राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023, ये 28 फरवरी को हर साल मनाया जाता है विज्ञान दिवस। और इस बार इसकी थीम क्या थी? तो global science for global wellbeing, मतलब वैश्विक भलाई के लिए वैश्विक विज्ञान। यही आपको दोनों यहाँ पे इंग्लिश वाला ज़्यादा ध्यान रखिएगा, global science for global wellbeing. ये जो है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 की थीम थी। और ये जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है किस लिए मनाया जाता है? तो 28 फरवरी 1928 में सीवी रमन के द्वारा रमन प्रभाव की खोज की गई थी। तो जिसमें कहा जाता है कि प्रकाश जब किसी माध्यम से गुजरता है तो उसकी तरंग दैर्ध्य वगैरह जो बदल जाती है, विक्षेपित हो जाता है, तो वही जो है रमन प्रभाव है। तो 28 फरवरी 1928 को इसकी खोज की गई थी रमन जी के द्वारा। इसके अलावा 1930 में इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था, इनको भारत रत्न भी मिला है सीवी रमन को उन्नीस सौ चौवन में। 1930 में नोबेल मिला था, उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। और पहली बार जो ये विज्ञान दिवस मनाया गया था ये 1987 में मनाया गया था, याद रखिएगा 1987 में, उन्नीस सौ सत्तासी में। नेक्स्ट बात करेंगे, एक ऑपरेशन सद्भावना भी आया था, तो ये किस लिए था ऑपरेशन सद्भावना? तो जम्मू में फंसे जो लद्दाखी लोग थे उनको एयरलिफ्ट किया गया। तो लद्दाखी लोगों को एयरलिफ्ट करने के लिए शुरू किया गया था ऑपरेशन सद्भावना, जिसमें जो रास्ता वगैरह बंद हो गए थे, काफ़ी बर्फबारी हुई थी, इसलिए ये ऑपरेशन चलाया गया था। इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट ऑपरेशन जो पूछे जा सकते हैं और अक्सर पूछे जाते हैं, तो पहला है ऑपरेशन विजय। ऑपरेशन विजय दो जगह पे चला था। एक बार 1961 में चला था भारतीय सेना के द्वारा, जो गोवा दमन दीव और जो अंजेदीवा द्वीप था उसको मुक्त कराने के लिए पुर्तगालियों से। सबसे लास्ट में पुर्तगाली गए थे, सबसे पहले आए थे, ये आपको पता ही होगा। तो 1961 में पुर्तगालियों को हटाने के लिए ऑपरेशन विजय आया था। इसके अलावा 1999 में कारगिल में जो घुसपैठिए आ गए थे, जो पाकिस्तानी लोग घुसपैठिए घुस गए थे, वो जो है उनके लिए भी ऑपरेशन विजय 1999 में चलाया गया था। इसके अलावा एक था ऑपरेशन मेघदूत, ये उन्नीस सौ चौरासी में बना था, जिसमें सियाचिन ग्लेशियर पर भारत का नियंत्रण रहे, इसके लिए ऑपरेशन ये चलाया गया था ऑपरेशन मेघदूत उन्नीस सौ चौरासी में सियाचिन ग्लेशियर के लिए। इसके अलावा एक था ऑपरेशन पूमलाई। ये ऑपरेशन पूमलाई 4 जून उन्नीस सौ सत्तासी में बनाया गया था, ऑपरेशन ये चलाया गया था पूमलाई, और ये वायुसेना के द्वारा चलाया गया था। जो श्रीलंका में गृह युद्ध हो रहे थे उसमें तमिल टाइगर्स का सहयोग करने के लिए, उनका समर्थन करने के लिए पूमलाई ऑपरेशन किया गया था। तो ये था उन्नीस सौ सत्तासी वाला, श्रीलंका से संबंधित है ये। आगे बात करेंगे ऑपरेशन गंगा, जो हाल ही का है 2022 का। यूस, रूस और यूक्रेन का जो वॉर हो रहा था उस टाइम पे भारतीय नागरिकों को और जो छात्र वगैरह वहाँ पे फंसे थे उनको वापस लाने के लिए इंडिया में ऑपरेशन गंगा चलाया गया था। इसके अलावा ऑपरेशन दोस्त है एक 2023 में ही चल रहा है अभी। 2023 में जो तुर्की में अभी भूकंप आया था उसके लिए जो है राहत पहुंचाने के लिए, बहुत सारे उपकरण पहुंचाने के लिए, कर्मचारियों को सहायता देने के लिए ऑपरेशन दोस्त चला था तुर्की में भारत की तरफ से। नेक्स्ट बात करेंगे भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच एक साझेदारी हुई है, ये मैत्री सांस्कृतिक भागीदारी की गई है भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। तो पूछा जा सकता है मैत्री सांस्कृतिक भागीदारी जो है भारत ने किसके साथ की है, तो ऑस्ट्रेलिया के साथ। नेक्स्ट बात करते हैं नितिन गडकरी जी के द्वारा, जो कि हमारे जो सड़क मार्ग राजमार्ग मंत्री हैं जो हमारे, तो नितिन गडकरी जी द्वारा यूपी में, उत्तर प्रदेश में सात राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया है और इसमें पैंसठ सौ करोड़ का निवेश किया जाएगा। तो ये जो उद्घाटन है ये कहाँ से किया गया है, किस गांव से, तो चितवाड़ा गांव बलिया से इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे फिक्की के नए महासचिव कौन बने, तो उनका नाम है शैलेश पाठक। आपको सीधे सीधे याद रखना है ये, फिक्की के नए महासचिव शैलेश पाठक। भारतीय मूल की जज जिन्हें अमेरिका के कैलिफोर्निया में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का एसोसिएट जस्टिस नामित किया गया है, इनका नाम क्या है, तो इनका नाम है शमा हाकिम मेसीवाला। शमा हाकिम मेसीवाला, ऐसे नाम अक्सर एग्जाम में पूछे जा सकते हैं अगर कोई महिला बनती है भारत से बाहर कहीं पे कुछ। टेस्ट क्रिकेट में सर्वाधिक रन किसे कौन बनाया, किसने, रिकॉर्ड किसके नाम है, तो केन विलियमसन के नाम है जो कि न्यूजीलैंड के हैं। देश का पहला सेमीकंडक्टर प्लांट कहाँ पे स्थापित किया गया है, तो धोलेरा में किया गया है, गुजरात में। पहला सेमीकंडक्टर प्लांट धोलेरा गुजरात में। UIDAI का अपना एक अलग चैटबॉट बनाया, AI chatbot, इसका, इसका नाम क्या है, तो इसका नाम है आधार मित्र। UIDAI ही जो है आधार का जो रेगुलेशन वगैरह करता है। नेक्स्ट बात करेंगे काला घोड़ा कला महोत्सव ये कहाँ पे मनाया जाता है, दो साल के बाद अभी मनाया गया था। कोरोना के दो साल तक नहीं मनाया गया क्योंकि ये कोरोना आ गया था इस वजह से, तो अभी मनाया गया है महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है यहाँ पर विश्व आर्द्र भूमि दिवस हर साल दो फरवरी को मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम क्या थी? तो it's time for wetland restoration. तो इस बार इसकी थीम थी it's time for wetland restoration. और जो इसका ये किस लिए मनाया जाता है आर्द्र भूमि दिवस? इसी दिन रामसर कन्वेंशन साइन हुआ था 1971 में। और भारत ने कब इस पर साइन किए थे? तो 1982 में। भारत ने 1982 पे साइन किए थे। पहली बार ये दिवस कब मनाया गया था विश्व आर्द्र आर्द्र भूमि दिवस? तो 1997 में मनाया गया था। ये कन्वेंशन हो आ, साइन हो गया था 1971 में, लेकिन दिवस मनाया गया था 97 में। और सबसे ज़्यादा वर्तमान में रामसर साइट कहाँ पे हैं? तो यूके में, यूनाइटेड किंगडम में। और जो यहाँ पे कितनी है? तो 175 है। मैक्सिको में कितनी है? सेकंड नंबर पे मैक्सिको आता है, यहाँ पर 142 है। भारत में कितनी रामसर साइट है? तो अमृत काल अभी चल रहा है, तो 75 यहाँ पर जो है आ, हमारे रामसर साइट हैं। 75 साल पूरे हो गए आज़ादी के, इसलिए जल्दी जल्दी जो है बहुत सारे रामसर साइट अभी हाल ही में डिक्लेयर किए गए थे। तो टोटल 74 75 करना था, इसीलिए ऐसा किया गया था। सबसे ज़्यादा वर्तमान में रामसर साइट कहाँ पे है? तो तमिलनाडु में है, चौदह रामसर साइट है तमिलनाडु में। सेकेंड नंबर पे यूपी आता है जहाँ पे दस है, यूपी में दस है, तमिलनाडु में चौदह। नेक्स्ट बात करेंगे ब्रिटेन में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे मिला है हाल ही में? तो ये मिला है मनमोहन सिंह जी को। जितने भी भारतीय जो एलुमनाइज होते हैं, जो वहाँ पे यूनिवर्सिटी वगैरह में पढ़ते हैं, उन्हीं के लिए जो है ये अवार्ड दिया गया है, तो मनमोहन सिंह जी को मिला है ये। D G C I D C G I मतलब drug controller general of India, ये कौन बने हैं अभी? तो यूपीएससी के द्वारा नामित किया जाता है नाम। तो राजीव सिंह रघुवंशी यहाँ पे इनका नाम नामित किया गया था और ये बने हैं D D D C G I, drug controller general of India. G twenty शिक्षा कार्य समूह की बैठक अभी कहाँ पे आयोजित हुई? तो वैसे तो 200 बैठक आयोजित होनी है जी ट्वेंटी की, जिसमें से 11 उत्तर प्रदेश में भी आयोजित होंगी। तो ये शिक्षा समूह वाली कार्य बैठक जो है चेन्नई में आयोजित की गई। जीवन शिक्षा शिविर ये कहाँ पे चल रहा है ये कार्यक्रम? तो दिल्ली में चलाया गया। और ये जो है किसके लिए है? तो टीचर्स के लिए। उनको अगर डिजिटली जो बहुत सारे टीचर्स को डिजिटल जो काम होता है वो नहीं आता है, तो उनको सिखाने के लिए जीवन विद्या शिविर जो है लगाया गया है। इसके अलावा पुदुमई पेन छात्रवृत्ति एक योजना है, पुदुमई पेन छात्राओं के लिए, लड़कियों के लिए योजना है और ये तमिलनाडु में चलाई गई है। मुख्यमंत्री एम के स्टालिन उनके द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। और ये किस से किस क्लास तक है? तो पाँच से लेकर बारह तक ये जो है छात्रवृत्ति योजना चलेगी, पुदुमई पेन योजना। तो ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और UPPCS RO ARO vdo कोई भी ग्रुप ज्वाइन करने के लिए जो नंबर दे इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much watching Breaktime Classes.